हेलो दोस्तों कैसे आप सब लोग आई होप कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे मैं लेके आँ ब्लैक डाइमंड की फुल डिटेलिंग वीडियो आपके सामने जैसे कि मैं आपसे प्रॉमिस किया था और इसकी बात करें प्रोडक्शन की तो फुल जोरो जोरो से दिया है और मैंने भी यह सोच रहा हूँ सोच रहा हूं कि हमने कर दिया है कि इसके 100 स्पीसी और हम उसके ओपर जो डिसकाउंट था वो लगा के रखेंगे या कि यह पच्छ पंसो रुपर का प्राइस था तो अभी भी 4800 रुपर के अंदर ही आपको मिलेगा पहले और मतल अवल चाइंगे इस वीडियो के अंदर तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो जोस्तों बात करते हैं इस सिस्टम की कियो मैं इस सिस्टम को यतनी प्रियोरिटीति दे रहा हूं क्या रीजन है reason यह है कि मैं ऐसा product बनाना चाहता था जो कि pocket friendly हो जो हर किसी के budget में हो ऐसा कारण करने का क्या है कि आप नीचे मेरे comment में देखते होंगे कईयों में कई लोगों ने comments डाले हैं कि sir हम इस product को आपके सुन सकते हैं खरीद नहीं सकते हैं पर कोई बात नहीं कभी life में खरीदेंगे तो यह चीज़ें कहीं न कहीं मुझे चुपती हैं मुझे अच्छा नहीं लगता तो मैंने इसलिए सोचा कि या रे एक ऐसा भी product मुझे बनाना चाहिए जो हीरा series का part हो बट वो सबकी pocket में जो आए हर कोई उसे खरीद पाए तो इसी मकसद से मैंने black diamond को बनाया और यकीन माने मैंने कहीं कमी नहीं चोड़ी इसके अंदर के किसी भी इसके अगर बात करें look से लेके इसके design से लेके इसके subwoofer से लेके इसके circuit से लेके बात करूँ transformer तक की किसी भी किसम की मैंने कमी नहीं चोड़ी और मैंने अगर बात करूँ साउंड सिगनेचर की तो 100% रोलिंग बेस के अंदर मैंने आपको सिस्टम दिया है ताकि उनको ये ना लगे कि यार सिस्टम 4800 रुपे काया है तो मैं कई ना कई पर जो है इसके अदर कॉंपरमाइज करना पड़ा है एक परसंट का भी कॉंपरमाइज नहीं करना पड़ेगा उतना ही खुश होगा हीरा 3 प्रो वाला जितना के 4800 रुपे अला लेके खुश हो रहा है बंदा तो दोनों में आपस में कमपैरिजन कोई नहीं है मगर अपने अपने प्राइज रेंज के अंदर दोनों प्रोड़क्त बहुत ही जबर्दस बहुत ही बहतरीन रहने वाले हैं तो ये तो थी मेरी ब्लैक डाइमंड को निकालने की मंशा कि मैं किस मकसा से इसको निकाल रहा हूँ बाकी आगे ओर डिटेलिंग के चलते हैं इसकी तरफ कि इसके अंदर क्या क्या रहने वाला है दोस्तों ये जो सिस्टम मैंने बनाया है अगर कोई और इसको बनाने के पीछे लगता है इसके अंदर और टूवे चैनल का इसका सर्केट रहेगा और वहीं पर 1294 आइसी के अंदर ये मैंने सिस्टम दिया जहां पर 1294 की बात आती है तो वहां पर सारी चीजें जो हटके अलग हो जाती है आता है क्यों सबसे टॉप क्लास आइसी रहती है अगर चार आइसी होगी बात करें 20-30-50-66-94-94 ये चार आइसी होती है जो की ड्राइब करती है पूरे सिस्टम को इसके अंदर अगर हम बात करें 20-30 IC जो है सामने के driver 3-4 इंची को operate करती है जो की vocals और beats के काम आती है उसके इलावा 20-50 IC जो आपकी 8-6 इंची साड़े 5 इंची के subwoofer buffers को drive करती है 22-65 अगर आपको बड़े double tower बनाने तो एक single IC साप काम चला सकते हो 8 इंची इसके इलावा 22-94 IC जो होती है अगर आप बड़े बड़े tower जो है 10-10 इंची 4 subwoofer बनाना चाहो यह 12 इंची तो 22-94 IC लगा सकते हो इसके अंदर इसके subwoofer को खोल के आपको दिखाते हैं इसके अंदर जो circuit है उसको आपको खोल के दिखाते हैं और थोड़ी सी कोशिश करें कि आपको clarification मिले देखने के बाद कि क्या system का जो है अंदर से सारा internal part रहने वाला तो चली एक बार इसको दिखाते हैं और एंड में आपको एक testing भी देंगे इसकी सबसे पहले तुम आपको बताना चाता हूं कि इसकी जो detail है यह dual tower के अंदर रहने वाला है इसके display मिल जाते ही आपको और इसके इलावा पूरे system के अंदर front के अंदर कुछ भी नहीं रखा गया बहुत neat and clean तरीके से इसको बनाया गया है बहुत simple sober है बहुत cute look के अंदर है यह system बाकी आएगा तो आपको पता लग जागा जागा जैट black look के अंदर यह दिया गया अपर section में जो है इसके हम बात करें तो सारे controls दिये गए है front side में back side में कोई control नहीं है सारे controls इसके upper part में रहेंगे इसके तो यह तो दी मैंने आउटर आपको पूरी detailing दी इसके बाद जो है अंदर की चीज़ें की आपको बताते हैं के अंदर इसके क्या रहेगा जो center to center होता है तो 6 इंची ही बनता है अब जो magnet की हम बात करते हैं इसके अंदर तो magnet आपको दिखायते हैं और सबसे बड़ी बात कि क्या है कि इसका spider में आपको दिखाता हूं के इसके इलावा हम बात करते हैं इसकी किट की तो किट की थिकनेस की बात करें तो वह जो है थ्री क्वाटर रहने वाली है यहां किनी 90 mm और एक इंची में जो है एक क्वाटर कम होती है वह आप समझ जाएंगे जिनको नौलेज रहती है इस चीज़ की तो वूफर तो यहां प आछिज चेंघ के अंदर और रहेगा और उसके इलावा जो है 90 mm इसकी जो है रहनेवाली की साइज की बात करें किट की और बात करें hours की थिकनेस तो भी इसकी साठे साथ साथ एम रहेगी डिल टावर डियूल वूफर के अंदर यह 4 इंची मीड रेंज रहेगी इसकी पूल कर लिया है आपको जो इसका सर्केट दिखाता हूं जो ड्यूल चैनल सर्केट इसका रहता है और बहताव चलानवी आईसी की बात करता हूं और चार फिल्टर का इस्तमाल किया गया है जो की बेस को स्टोर करते हैं 4700 के दो फिल्टर दिए गए तो वहीं बाइसो व्यूफ के कि आपके चार के मिड़र कड़ें अ यहां पर मैं बात कर रहे हैं आदसे को दॉसक्राइब बनाया करें मतलब पर कहीं नहीं किए तक कि किसी भी प्रोग्राम को जो है प्रफॉर्म करने में इश्यू ना हो तो साथ ही साथ जो है आगे हम बात करते हैं कि जो सरकेट है इस पर ही वही एंपलीफायर सब्वूफर सरकेट जो है डियूल जो डिजाइन किया जाता है गाड़ियों वाली बेस के लिए रोलिंग ब करेंगी तो वहीं पर दूसरी वायर जो सब्वूफर को जो है ड्राइब करेंगी तो हमेशा की तरह जो है वही डियूल चैनल का सरकेट जो लगाया गया है बार बार आपको बता रहा हूं कंट्रोल जिसके जो ऊपर की साइड में रहने वाले वह आपको मैं नहीं दिखाऊ है तो एक थोड़ी सी यह टैक्टिक्स है जो इसके अंदर जो है अपनाई गई है कि फ्रंट में देने की बजाए बैक साइड में दिये गया है जिससे कि क्यो है एर जो है आपका बिल्कुल दिवार के साथ टकरा के एक बेस जो है और एक आपको एक्स्टारडिनरी बेस तो यह चीज है कम बजट के अंदर एक अच्छी क्वालिटी और एक अच्छी सोच समझ के जो चीज को बनाया जा रहा है तो यह हमारी फ्लो बिट्स की हमेशा से खासियत रही है अब आगे इसकी टेस्टिंग की तरफ हम लोग बढ़ते हैं थोड़ी सकी टेस्टिंग आप तो फ्लीज माइंड मत करिए अगर आपको योर सॉंग की डिमांड करना चाहते हैं तो आप कमेंट के नीचे करिए मैं इंस्टाग्राम पर ज़रूर से प्ले करूंगा पुछले सॉंग प्ले करते हैं लोग तो जो यह बेस फील कर रहे हैं यह है ब्लैक डाइमंड की बेस एक बार इसको स्लो वोल्यूम में भी हम लोग प्ले करके आपको सुनाते हैं चलिए क्वाइस लो वोल्यूम में टेस्स करते हैं तो देखिए आप स्लो वोल्यूम के अंदर भी आपको पूरा बेस फील हो रहा है यह फ्लो बीट्स की जो है पावर है फ्लो बीट्स का लेवल है तो एक और टेस्टिंग देते हैं आपको किसी सॉंग के अंदर नाइन सेकिंड का हम लोग सॉंग प्ले करेंगे ताकि कॉप तो यह जो है ब्लैक डाइमंड है जिसके अंदर मैंने आपको एक और टेस्टिंग दी आई होप कि आपने इंजोई किया अगर अगर आप नहीं जोई कर पाई इसकी टेस्टिंग को तो डॉंट वरी घबराईएगा नहीं इंस्टाग्राम मेरा flowbeats.in है उस पर सर्च कर लीजिए वहां पर आपको मिल जाएगी बाकि डिस्क्रिप्शन में भी मैं आपको लिंक देने जा रहा हूं वहां पर मिल जाएगी अब बात यह आती है कि इसके offer क्या है और इसको आप खरीदे कैसे हैं यहां पर नंबर आप पर भी आपको ब्लैक डाइमंड मोडल मिल जाएगा बागी अगर आप इसकी डीप नॉलेज लेने चाहते हैं तो मेरे नंबर वहां दिये गए कॉल्स अच्छा वाट्सप कीजिए वाट्सप में आपको ज्यादा डिटेल मिलेगी और मैं बात करूं इसके offer की तो पच्पं इसके साथ फ्री मिलेगा वह भी पहले 100 यूजर को था वह भी कंप्लीट होगे तो और 100 यूजर एड़न कर लेते हैं तो पहले 200 बंदों को मिलने जा रहा है जो वर्थ रुपीज 1,000 है तो टोटल सेविंग की बात करें तो इसके अंदर आपको जो है 1700 रुपे की सेविंग हो रही है तो जल्दी से फाइदा उठाई है यकीन मानी अगर 5-7 दिन के अंदर पिछले 100 पीसबुक हो चुके हैं तो अभी रिवील होने के तुरंट बाद ही ये जो है ये भी ओफर खतम हो जाएगा फिर आपको वही 1700 एक्स्ट्रा पे करने पड़ेंगे और आपको तब घर प्रोडक्ट पहुंचेगा तो आई होप कि आपने वीडियो को इंजोई कि अगर कुछ भी रहा गया हो तो कमेंट सेक्शन खुला हुआ है वहां पर आप अपनी पूरी जो है डिटेल हमसे ले सकते हैं पूछ सकते हैं साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताना जाता हूं क आप एक काम करना भूल जाते हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भूल जाते हो मेरी वीडियो को लाइक करना भूल जाते हो तो प्लीज भूलिएगा नहीं और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इंस्टाग्राम पर मुझे फोलो कीजि झाल झाल